वो क्योंकि वहां पे सब लुंगी पहनते हैं, पेंट कोई पहनता ही नहीं है, और अगर पेंट नहीं पहनेंगे तो इसमें। आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं मच्छर को मारना। सॉरी, मच्छर आ चुका है। तो hi guys, what's up and welcome back to आपका अपना YouTube channel Vedantu JEE made easy. क्या हालचाल आप लोगों के और कैसी चल रही है पढ़ाई? वेल, पिछले तीन वीडियोस में हम लोगों ने जनरल organic chemistry पढ़ना शुरू कर दिया था और जनरल organic chemistry पढ़ते पढ़ते हम लोग नॉमेनक्लेचर्स पर आ गए थे। और मेरे प्यारे गुलजारी लालो, आज हम लोग सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन्स और एरोमेटिक कंपाउंड्स का nomenclature पढ़ेंगे, लेकिन आराम आराम से, क्योंकि आज मैं हो चुका हूं आम की एक वैरायटी। बताओ आम की वो कौन सी वैरायटी है जो आज मैं हो गया हूं? मैं आपको एक हिंट देता हूं, मुझे चलने में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि मेरे पैर में लग गई है चोट। तो बताओ मैं हो गया हूं कौन से आम की वैरायटी? ए लंगड़ा बनारसी, लंगड़ा बनारसी, लंगड़ा बनारसी <laughs> क्योंकि मैं लंगड़ा हो चुका हूं आज। चलो तो आम की बात को साइड में करते हैं। आम मेरा फेवरेट फ्रूट है, आप कमेंट सेक्शन में बताओ आपका फेवरेट फ्रूट कौन सा है। और फ्रूट्स खाया करो, जेई तक की तैयारी कर रहे हो भाई, खाया पिया करो, ऐसे कुपोषित दिख रहे हो मुझे, क्या बात कर रहा है, खाओ पियो ऐश करो मजे करो। चलिए, सो हम लोग यहां पर बात करेंगे सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन्स के nomenclature के बारे में। तो सबसे पहली और सबसे इंटरेस्टिंग बात जो आप लोगों को जानकर लगेगी, that there is no specific set of rule, there is no specific set of rule to nomenclate, to nomenclate the substituted benzenes या to nomenclate the aromatic compounds. कुछ छोटे मोटे रूल्स जरूर होते हैं, कुछ बेसिक रूल्स जरूर होते हैं जो हम लोग पढ़ेंगे, पर वो जैसे फंक्शनल ग्रुप में पहले ये ऑर्डर और वो ऑर्डर, ऐसा कुछ perfect rules, set of rules नहीं है। हर जगह पर अलग अलग रूल्स फॉलो हो सकते हैं। तो हम ऐसा बोलेंगे that there is no specific set of rule required to name the aromatic compounds. ठीक है, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, जान के अच्छा लगा आप लोगों को। चलिए, तो अब हम लोग यहां पर बात करते हैं सबसे पहले मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन्स के बारे में। सबसे पहले हम लोग बात करना शुरू करेंगे about mono substituted mono substituted benzenes के बारे में हम लोग सबसे पहले यहां पर बात करेंगे। अब यहां पर गाइस मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन्स के अंदर क्या होता है, आप लोगों को आईयूपीएसी ने बोला है कि रूट नेम की जगह, आईयूपीएसी ने बोला है कि रूट नेम की जगह आप लोग इस्तेमाल करेंगे बेंजीन, और रूट नेम के पहले आप लोग प्रीफिक्स लगाएंगे, और वो प्रीफिक्स कुछ भी उस पर्टिकुलर मोमेंट पर जो सब्स्टिट्यूशन होगा वो हो सकता है। एक तो आप ये चीज फॉलो कर सकते हो मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन्स के लिए, या तो आप उनके कॉमन नेम्स का इस्तेमाल भी कर सकते हो। हम लोग इसके कॉमन नेम्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये भी आईयूपीएसी ने हमें ग्रीन चिट दे रखी है, यानी हमें डरने की जरूरत नहीं है कि सामने वाला चीज, सामने वाला इंसान एक कंपाउंड को मिथाइल बेंजीन बोलता है और हम उसे टॉलवीन बोलते हैं, हम दोनों ही अपनी जगह पर सही है। समझ में आ रही बात? तो ये बेसिक बात समझ में आई आपको क्या बोला मैंने? चलिए इसको एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले अगर मान लीजिए मेरे पास में एक बेंजीन का रिंग आता है, तो ये तो आप सब लोग जानते हो ये बेंजीन होता है। अब अगर मान लीजिए इस बेंजीन के ऊपर मैं यहां पर CH3 लगा दूं, तो अब ये सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन हो गया, यानी बेंजीन के ऊपर एक सब्स्टिट्यूएंट आ गया। अब ये सब्स्टिट्यूएंट क्या है? मिथाइल ग्रुप। तो जैसा मैंने आपसे कहा मिथाइल को डाल दो प्रीफिक्स में, तो मिथाइल आ गया प्रीफिक्स में, और ये क्या है? बेंजीन। तो आपका रूट नेम क्या बन जाएगा? आपका रूट नेम बन जाएगा बेंजीन। तो ये कंपाउंड हो गया बेंजीन, मिथाइल बेंजीन। समझ पाए बात को? This compound becomes methyl benzene. या आप इसका, या आप इसका कॉमन नेम इस्तेमाल कर सकते हैं जिसे बोला जाता है toluene. Commonly it is called as toluene. तो यार एक बात बता दूं, जब हम आगे देखेंगे कि बेंजीन के ऊपर मोनो सब्स्टिट्यूएंट के मुकाबले और भी बहुत सारे टाइप के सब्स्टिट्यूशन हो सकते हैं, जैसे दो सब्स्टिट्यूशन, तीन सब्स्टिट्यूशन, तो उस पर्टिकुलर केस में कई बार आप इस पूरे कंपाउंड को मिथाइल बेंजीन की जगह केवल टॉलवीन कह के भी बुला सकते हो। उसके रूल्स मैं आपको सिखाऊंगा, तो ध्यान रखना कि ये कॉमन नेम्स का यहां पर एरोमेटिक कंपाउंड के या सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन के केस में ना एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है, इसीलिए इस चीज को थोड़ा ध्यान से ऑब्जर्व करना, ठीक है। कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? चलिए अगला फॉर एग्जांपल मान लीजिए मेरे पास में आ जाता है बेंजीन का रिंग, और बेंजीन के रिंग पर एक कार्बन मैंने यहां लगाकर इससे लगा दिया डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, और एक CH3 मैंने यहां लगा दिया, C double bond O CH3। अब इस कंपाउंड का नाम क्या हो जाएगा? C double bond O CH3।
क्या हो जाएगा? इस कंपाउंड को केवल और केवल आप एक कॉमन नेम ध्यान रखेंगे, एसिटोफिनॉन। एसिटोफिनॉन इसे कॉमनली बोला जाएगा। तो यहां पर आप लोगों को ना केवल मैं बेसिक चीजें बता रहा हूं, मैं आपको इनके कॉमन नेम याद कराना चाह रहा हूं। इसका कॉमन नेम याद कर लो, C double bond O C H three. वैसे तो ये कीटोन फैमिली का मेंबर हो गया, ये कीटोन हो गया, एक अल्काइल ग्रुप इधर आर, एक अल्काइल ग्रुप इधर आर, और ये सी डबल बॉन्ड ओ है ना। अभी इतना याद करो, जब आगे और रूल्स पढ़ेंगे तो इसका iupac nomenclature भी परफेक्ट करके देखेंगे। एसिटोफिनॉन हो गया। अब मान लीजिए आपके पास में एक बेंजीन की रिंग आ गई, इससे सी डबल बॉन्ड ओ जुड़ गया और एक बेंजीन की रिंग इधर आ गई, मतलब यहां पर सी एच थ्री था, यहां पर एक बेंजीन की रिंग आ गई। अब इस कंपाउंड का कॉमन नेम क्या होगा? इसको बोला जाएगा बेंजोफिनॉन। बेंजोफिनॉन। तो यहां पर मेरे कहने का यह मतलब है कि आप लोग इन कंपाउंड्स के जनरल नेम को भी याद कर लो, इन कंपाउंड्स के जनरल नेम को याद कर लो। यानी मैं चाहता हूं कि ये रिंग्स आप लोगों को परफेक्टली याद हो जाए। ये जो रिंग्स मैं पढ़ा रहा हूं इसके बाहर कुछ आएगा भी नहीं, जितनी बातें मैंने यहां पर बताई ना इसके बाहर कुछ आने वाला भी नहीं है। तो आप लोग इसको साथ साथ में नोट करते चलो, ठीक है। चलिए अगले चलते हैं और बात करते हैं कि मान लीजिए बेंजीन रिंग आ जाए, यहां पर एक इस तरीके का कंपाउंड बन जाए, यानी कि समझ गए, यहां पर एक पर्टिकुलर कार्बन है और यहां पर कार्बन है, ये सी एच टू है, ये सी एच है, इसको बोला जाता है स्टायरीन। स्टायरीन ये कंपाउंड भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है। Styrene, this compound is called as styrene, styrene, ठीक है, कोई प्रॉब्लम? चलिए अब फॉर एग्जांपल आपके पास में यहां पर OH आ जाए तो इसको तो आप सभी लोग पहचानते हो, फिनॉल। देन मान लीजिए आपके पास में यहां पर आ जाए NH2, अब आप लोग जानते हो ये अमीन है, आप जानते हो ये हाइड्रोक्सी है, तो इसको अगर आप OH का प्रीफिक्स नेम बताओ तो वो हाइड्रोक्सी होता है। याद करो मैंने आपको फंक्शनल ग्रुप के nomenclature में सिखाया था कि अगर OH सफिक्स में लगेगा यानी नाम के पीछे लगेगा तो ओल लगेगा, OL, ऑल। लेकिन अगर ये नाम के पहले प्रीफिक्स में लगाना पड़े तो ये हाइड्रोक्सी हो जाएगा। तो इस कंपाउंड का नाम हो जाएगा हाइड्रोक्सी, क्योंकि मैं इसको प्रीफिक्स में यूज कर रहा हूं, हाइड्रोक्सी और बेंजीन, तो it will become hydroxy benzene.
तो या तो इसको हाइड्रोक्सी बेंजीन बोल लो या तो इसको फिनॉल बोल लो, आपकी इच्छा। अब यहां पर इसको कॉमनली बोला जाता है एनिलीन, कॉमनली इसको बोला जाता है aniline, commonly it is called as aniline, लेकिन फंक्शनल ग्रुप NH2 है। अब NH2 अगर सफिक्स में लगेगा तो अमाइन, AMINE, नाम के पीछे लगाओगे तो अमाइन, लेकिन नाम के पहले लगाओगे तो अमीनो, नाम के पहले लगाओगे तो क्या हो जाएगा? अमीनो। तो ये हो जाएगा आपका अमीनो, कमीनो का भाई अमीनो, अमीनो बेंजीन बड़ो कमीनो, कमीनो बेंजीन। ठीक है, कोई प्रॉब्लम मेरे प्यारे बच्चों? यहां देखो ये बेंजीन की रिंग के ऊपर CHO, तो ये हो जाएगा benzaldehyde, it will become benzaldehyde, very important, benzaldehyde, it is very important. ठीक है, कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम इतनी चीज के अंदर कोई प्रॉब्लम? जरा फटाफट से देख लो, देखो देखो इसको फटाफट चेक कर लो, कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। आगे बढ़े, चलिए अब मान लीजिए यहां पर आ जाएगा बेंजीन रिंग, बेंजीन रिंग के ऊपर आ गया COOH, तो ये क्या बन गया? इसको तो बेंजोइक एसिड ही बोलेंगे और कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। ये बन जाएगा आपका benzoic acid, this becomes benzoic acid. ठीक है, ठीक है। अच्छा, अगर मान लीजिए आपके पास में यहां पर आप ईथर ले आते हैं, बेंजीन O CH3, तो methyl group with oxygen methoxy, याद करो मैंने आपको ईथर के लिए सिखाया था, केवल प्रीफिक्स इस्तेमाल होता है वो भी अल्कोक्सी, अल्कोक्सी, तो यहां पर अल्काइल ग्रुप है मिथाइल, तो methyl plus oxygen will become methoxy, तो ये हो जाएगा मेथॉक्सी, और ये बेंजीन की रिंग, तो it will become methoxy benzene. लेकिन इसका कॉमन नेम क्या होता है? Anisole. Anisole is the common name, हम इसको हमेशा फ्यूचर में एनिसोल के नाम से ही बोलेंगे। ठीक है, कोई परेशानी, कोई दिक्कत? अच्छा, अब जरा खुद से लॉजिक लगाओ, लॉजिक अल्ट्रा प्रो मैक्स, इसका नाम क्या होगा? इसका नाम क्या होगा बताओ?
अब यहां पर अल्काइल ग्रुप दो कार्बन वाला हो गया ना, ethyl plus oxygen, ethyl plus oxygen is ethoxy, ethoxy benzene. Ethoxy benzene को कॉमनली बोला जाता है phenetole, it is commonly called as phenetole. ठीक है। अच्छा, अब मेरे को एक काम करो, इसका नाम यहां लिख के बता दो, ये कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, ये कौन सा फंक्शनल ग्रुप है मेरे गुलजारी लालो, ओ बताओ, और लंगड़ा बनारसी, लंगड़ा बनारसी को बताओ, पुण्य लगेगा पापियो, बताओ। सर ये नाइट्रो ग्रुप है, तो नाइट्रो और रिंग कौन सी है, बेंजीन, तो ये हो गया आपका nitro benzene, this becomes nitrobenzene. क्या ये चीज क्लियर हो गई? क्या ये चीज क्लियर हो गई? बहुत बढ़िया। आप इसका नाम लिख के बताओ, इसका नाम लिख के बताओ, इसका नाम लिख के बताओ, इसका नाम लिख के बताओ। सर ये तो सब इजी है यार, सब मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन के नाम तो हमको लिखना आ गए। सर फ्लोरीन है तो फ्लोरो और बेंजीन, क्लोरीन है तो chloro benzene, iodo benzene, bromo benzene. C two H five यानी इथाइल बेंजीन। ठीक ठीक प्यारे बच्चों, कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत? तो आप इस तरीके से कितने भी मोनो सब्स्टिट्यूटेड कंपाउंड्स आ जाएं, आप उसका nomenclature करेंगे। जैसे इन सबके मैंने आपको कोई कॉमन नेम नहीं बताई, क्योंकि जरूरत ही नहीं है, इनके कॉमन नेम की हमें जरूरत ही नहीं है, कोई नीड नहीं है कॉमन नेम की, अपने को कोई नीड नहीं है। तो हमने क्या करा, हमने प्रीफिक्स जो फंक्शनल ग्रुप है उसको प्रीफिक्स माना, उसका प्रीफिक्स नेम लिखा और सफिक्स वफिक्स छोड़ के रूट नेम की जगह बेंजीन ले लिया। आप हर जगह देखो, अपन ने हर जगह ये किया है, केवल बेंजोइक एसिड के केस को छोड़ के। हमने बेंजोइक एसिड में, क्योंकि आपका जो COOH होता है वो सबसे ज्यादा प्रेफरेबल फंक्शनल ग्रुप होता है, इसलिए हमने बेंजीन के बाद में ओइक एसिड लगाया। बाकी हम लोगों ने नॉर्मली सबके नाम लिखे हैं, ठीक है। अब अपन बात करते हैं फॉर डाई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन्स की। अब हम यहां पर बात करेंगे for di substituted, for di substituted benzenes, for di substituted benzene. अब ये डाई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन्स क्या होते हैं मेरे प्यारे बच्चों? इसके अंदर दो जगह पर आप लोगों को सब्स्टिट्यूशंस दिखेंगे। तो यहां पर हमेशा ध्यान रखना दैट नंबरिंग जब कभी भी आप करोगे, so numbering should be done, numbering should be done according to the lowest sum rule and, and the alphabetical rule and the preference rule and the preference rule. तीन चीजें यहां पर अपने को ध्यान रखनी है, तीन चीजें हमको यहां पर ध्यान रखनी है। पहली चीज हम क्या ध्यान रखेंगे? पहली चीज हम लोग ध्यान रखेंगे कि हम लोवेस्ट सम रूल के हिसाब से नंबरिंग करें। दूसरी चीज हम लोग ध्यान रखेंगे कि हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर में नाम लिखें। और तीसरा हम लोग ध्यान रखेंगे कि अगर मान लो कोई ऐसा फंक्शनल ग्रुप आ जाए जो ज्यादा प्रेफरेबल है, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हम उस अकॉर्डिंग नाम लिखेंगे, यानी कि जिसको बोलना चाहिए आपका बेस कंपाउंड। अब एक एक करके आपको सारे एग्जाम्पल सिखाता हूं, आपको समझ में आएगा, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले हम लोग यहां पर एक सिंपल सा काम करके देखते हैं। हम यहां पर भी क्लोरीन लगाते हैं, हम यहां पर भी क्लोरीन लगाते हैं, हम यहां पर भी क्लोरीन लगाते हैं और यहां पर भी क्लोरीन लगाते हैं। फिर हम लोग लेट्स से यहां पर आयोडीन लगाते हैं और यहां पर आयोडीन लगाते हैं। बोलेंगे तब इसका नाम कैसे पढ़ेंगे? बोलिंगा कि नहीं बोलिंगा? बोलिंगा। देखो तो ऊपर वाले कंपाउंड में ये पहला कार्बन और ये दूसरा कार्बन, यहां पर ये पहला, ये दूसरा और ये तीसरा। अगर मैं यहां से नंबरिंग शुरू करता, ये टू बोलता, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, तो ये जो क्लोरीन है ये छठे कार्बन पर आया था, ये वन और ये सिक्स हो जाता, तो ये लोएस्ट नंबर रूल फॉलो नहीं कर रहा है, इसलिए नंबरिंग ऐसे शुरू करेंगे। अब यहां पर आप कहीं से भी नंबरिंग चालू कर लो, वन एंड फोर ही आना तो कोई टेंशन नहीं। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, one comma two dichloro benzene, इसका नाम हो जाएगा one comma three dichloro benzene, और ये हो जाएगा one comma four dichloro benzene. नाम लिखने का तरीका समझ में आया? नाम लिखने का तरीका वही चल रहा है बिड़ू, ए बिड़ू, नाम लिखने का तरीका वही का वही है, समझ रहा है? ठीक है, कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? चलो अब आपको मैं बचे हुए ये दो रूल को एक साथ लगाना बताता हूं। देखो मान लो आपके पास में कंपाउंड आ गया जिसमें कि यंग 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 यंग, एक young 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 और एक यंग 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 यंग। अब यहां पर सवाल यह खड़ा होता है कि नंबरिंग हम कहां से शुरू करें, from where we will start the numbering. कुछ बच्चे बोलेंगे कि सर इथाइल ग्रुप है तो इसको नंबर वन दे दो, और सर ये सब्स्टिट्यूएंट है तो इसको नंबर टू दे दो, ये मिथॉक्सी है तो इसका नाम पड़ जाएगा two methoxy one ethyl two methoxy benzene. लेकिन मेरा ये कहना है कि थोड़ा सा दिमाग लगा मेरे प्यारे बच्चे, थोड़ा सा दिमाग लगा। आप सब जानते हो कि बेंजीन रिंग के ऊपर O C H three is anisole, it is anisole, इसीलिए मैं इस एनिसोल को बेस कंपाउंड मानूंगा। तो बेस कंपाउंड जिस पर्टिकुलर सब्स्टिट्यूएंट की वजह से होता है उसे नंबर वन दिया जाना चाहिए। हमारा जो बेस कंपाउंड जिस पर्टिकुलर सब्स्टिट्यूएंट की वजह से बेस कंपाउंड बनता है उसे हमेशा नंबर वन दिया जाएगा। So the substituent is numbered, ऐसा लिखेंगे, so the substituent is numbered one because of which the base compound, because of which the base compound is formed, जिसकी वजह से बेस कंपाउंड बना है उसे। तो क्योंकि यहां पर इस एनिसोल को बनाने के लिए OCH3 का बहुत इंपॉर्टेंट हाथ है, इसीलिए मैं इसे वन बोलूंगा और मैं इसे टू बोलूंगा। लेकिन सर नाम कैसे लिखेंगे? नाम अल्फाबेटिकल ऑर्डर में चलेगा। सेकेंड नंबर वाले कार्बन पर इथाइल है इसलिए टू इथाइल, और ये अब ये पूरी रिंग, इसको छोड़कर अब ये पूरी रिंग एनिसोल के नाम से जानी जाती है, तो it become two ethyl anisole.
It will become two ethyl anisole. देखो समझ में आया, कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? लेकिन अगर मान लो यहां पर बाय चांस केवल CH3 होता और यहां पर C2H5 होता, तो अब इस केस में क्या करते? Now what you will do in this case? अब इस केस में क्या हो जाता मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मेरे बकड़ों, मेरे राज दुलारों, मेरे देशवासियों, मेरे लाडली लक्ष्मी योजनाओं, यहां पर ये होता अब नंबर वन, क्योंकि ये इथाइल है, इथाइल स्टार्ट्स विथ ई, और ये होता नंबर टू क्योंकि methyl starts with M. So यहां पर इस कंपाउंड का नाम हो जाता वन इथाइल टू मिथाइल बेंजीन। समझ में आ रही है बात आप लोगों को? लेकिन एक बात और बताऊं मैं आपको, आप एक बात और ध्यान रखो, यहां पर एक केस और हो सकता है। क्या हो सकता है भाई? बेंजीन रिंग के ऊपर CH3, इसका कॉमन नेम टॉलवीन है, इसका कॉमन नेम टॉलवीन है, तो यहां वाले केस में इसे नंबर वन बोल के इसे नंबर टू बोलना पड़ेगा, और यहां पर यह हो जाएगा टू इथाइल टॉलवीन। तो यहां पर जैसा मैंने आपसे कहा कि कोई स्पेसिफिक सेट ऑफ रूल नहीं है, इसके दोनों ही नाम करेक्ट है। क्योंकि एक बेस कंपाउंड यहां पर बन रहा था, मैंने ये वाला रूल फॉलो करा और मैंने इस CH3 को नंबर वन कार्बन दिया, क्योंकि बेसिक जो आपका बेंजीन रिंग है उसके ऊपर CH3 connect होना ये इसको टॉलवीन बनाता है, तो डेफिनेटली ये नंबर वन कार्बन होगा, और फिर नंबर टू कार्बन पर C2H5 आ जाएगा। तो इस वाले केस में ये टू इथाइल टॉलवीन हो जाएगा, क्योंकि यहां पर आप टॉलवीन का इस्तेमाल कर रहे हो। लेकिन अगर आप इसको बेस कंपाउंड नहीं मानते तो फिर आपका ये नाम सही होता। अगर आप CH3 को बेंजीन से जोड़कर एक सिंगल कंपाउंड नहीं बनाना चाहते तो फिर ये one ethyl two methyl benzene ही ठीक होगा। तो यहां पर दोनों केस काम कर सकते हैं, यहां पर दोनों केस काम कर सकते हैं। अब एक कंपाउंड और करके देखते हैं, एक बहुत बढ़िया एग्जांपल करके देखते हैं जिससे आपको और क्लैरिटी आएगी।
यहां पर मैंने जोड़ दिया NH2, यहां पर मैंने जोड़ दिया NO2। अब बताओ इस वाले केस में क्या होगा? लगभग केस तो आप हर जगह दोनों बना सकते हो, कोई ऐसी नई बात नहीं और ऐसी कोई प्रॉब्लमेटिक चीज भी नहीं है। केस हर जगह दो बन सकते हैं, बट यहां पर आप देखो कि बेंजीन रिंग के ऊपर अगर आप पहले कार्बन पर NH2 लगा दोगे तो ये बन जाएगा एनिलीन। यहां पर मैंने आपको इसका नाम शायद लिखवाया भी था, मैंने ये एनिलीन करवाया कि नहीं, ये देखो एनिलीन, बेंजीन के ऊपर एनिलीन, तो डेफिनेटली यही कार्बन को मैं नंबर वन दूंगा ना यार, मैं डेफिनेटली यही कार्बन को नंबर वन दूंगा, बिल्कुल दूंगा, सौ प्रतिशत दूंगा। तो ये ऑटोमेटिकली फोर हो जाएगा, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, फोर नाइट्रो एनिलीन। और अगर आप इसको एनिलीन ना मानते हुए बेंजीन मानना चाहो तो भी मैं इसको नंबर वन दूंगा, क्योंकि NH2 नाम का सब्स्टिट्यूएंट अमीनो के नाम से जाना जाएगा और NO2 नाम का सब्स्टिट्यूएंट नाइट्रो के नाम से जाना जाएगा। तो नाइट्रो और अमीनो में वैसे भी अमीनो अल्फाबेटिकली प्रेफरेबल है, इसीलिए इसका नाम फिर ऐसा पड़ जाएगा वन अमीनो फोर नाइट्रो बेंजीन। ये भी नाम ठीक है, ये भी नाम ठीक है, वो भी नाम ठीक है, लेकिन हम इस नाम को ज्यादा प्रेफर इसलिए करते हैं क्योंकि इतना बड़ा नाम कौन लिखेगा, एनिलीन बोलो और आगे बढ़ो, समझो कि नहीं? अरे मेरे प्यारे बच्चों, अरे तेरे को समझ में आया कि नहीं आया शेरा? अरे मेरे शेरा मेरे को बता, तू समझ पाए कि नहीं बाबा? अरे बाबा थोड़ी तो दारू कम पिया करो यार, ना फुटपाथ पे गाड़ी चढ़ जाएगी। <laughs> ए मामू, ए मामू, हुआ क्या बता यार, कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत, कोई परेशानी बताओ। सेम रूल जो मैंने आपको यहां पर पढ़ाया, ये सेम का same rule tri substituted benzene के लिए भी इस्तेमाल होगा। तो चलिए अब हम लोग यहां पर बात करते हैं नंबर थ्री, हमारे ट्राई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन्स के लिए। ट्राई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन्स की हम लोग बात करेंगे। ट्राई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन में भी आप लोगों को क्या ध्यान रखना पड़ेगा कि जो आपका बेस कंपाउंड है उसके सफिक्स को, base compound suffix is numbered 1, base compound के सफिक्स को नंबर 1 लिखा जाना चाहिए। देन अल्फाबेटिकल रूल को याद रखना नंबरिंग करते वक्त भी और नाम लिखते वक्त भी, और लोएस्ट सम रूल का इस्तेमाल करना। ये तीन बातें आप लोगों को ध्यान रखनी पड़ेगी। समझ में आया क्या मेरे प्यारे बच्चों? आ, बहुत बढ़िया। चलिए एक कंपाउंड का nomenclature करके देखते हैं। यहां पर मैं लिखूंगा NO2, यहां पर मैं लिखूंगा Br और यहां पर मैं लिखूंगा CH3। बताओ इसका नाम क्या होगा? अरे फटाफट नाम बताओ। हाँ हाँ हाँ, बहुत दुख रहा है। हम्म, what will be the name guys, what will be the name? अब यहां पर दो कंडीशन बन सकती है। पहले तो मेरे को बताओ कि क्या कोई बेस कंपाउंड दिख रहा है? हाँ सर, बेस कंपाउंड है टॉल्वीन। देखो नाइट्रोबेंजीन का मैंने आपको कोई कॉमन नेम तो नहीं पढ़ाया, नाइट्रोबेंजीन ही पढ़ाया, ब्रोमोबेंजीन का भी कॉमन नेम ही पढ़ाया, लेकिन ये टॉल्वीन हो सकता है। मतलब डेफिनेटली मेरे को नंबरिंग यहीं से शुरू करनी पड़ेगी, 1 2 3 एंड 4। तो इस कंपाउंड का नाम क्या हो जाएगा? अल्फाबेटिकल चलेंगे तो 2 ब्रोमो 4 नाइट्रो टॉल्वीन। अच्छा दूसरी बात आप देखो, यहां से लोएस्ट नंबर रूल भी बढ़िया फॉलो हो रहा है, 1 प्लस 2 प्लस 4 यानी कि 7। लेकिन अगर आप इमेजिन करो कि अगर आप इसको 1 दे देते तो ये 2 होता, तो ये 3 होता और ये 4 होता, तो 1 प्लस 3 प्लस 4 हो जाता 8। तो यहां तो लोएस्ट नंबर रूल फॉलो ही नहीं हो रहा है। इसलिए हम लोगों ने जो किया वो बिल्कुल ठीक किया, हम लोगों को नंबरिंग कुछ ऐसी ही देनी चाहिए। कोई प्रॉब्लम? अच्छा अगर आप इसको टॉल्वीन नहीं मानो तो आप इसका नाम क्या लिखते हैं? 2 bromo A B C D F G H I J K L M M M M M M M पहले, तो 1 methyl then 4 nitro then benzene. आप चाहते तो इसका ये नाम भी लिख सकते हो, 2 bromo 1 methyl 4 nitro benzene भी आप इसे बोल सकते हो। अरे तुम इसे बोल सकते हो शेरा।
अरे शेरा तेरे समझ में आया क्या? अरे शेरा मुझे बता, अरे क्या मैं आगे बढ़ूं? हम्म, लो तो फिर एक एग्जाम्पल ये करके बताओ मेरे को। ओ यार तू यार जरा हंस, हुण लाइफ नू एंजॉय कर काके। ओ यहाँ सी एच थ्री डाल दे, ओ यहाँ भी सी एच थ्री डाल दे, और यहाँ ओ एच डाल दे। ओ बल्ले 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 बल्ले, अब बता, ओए अब बता अब क्या होगा? अरे राम मैया, हे वस्ता भैया भैया, हो बताओ क्या होगा इसका जवाब? हम्म, क्या होगा, क्या होगा इसका नाम? Sir lowest number rule follow करने जाऊंगा तो भी गड़बड़, ये वन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा और ये फोर हो जाएगा, लेकिन फोर नंबर पर एक फंक्शनल ग्रुप है और मैं जानता हूं कि अगर बेंजीन रिंग के ऊपर OH आ जाए तो वो फिनॉल की रिंग बन जाती है। तो यहां पर हमको बेस कंपाउंड को फॉलो करना है ओवर लोएस्ट नंबर रूल। तो यहां पर स्टार बनाकर एक रूल लिखो that for base compound, for base compound we can ignore, for base compound, base compound के लिए we can ignore the lowest sum rule. ठीक है, तो इसका मतलब यह है कि ये नंबर वन कार्बन, ये नंबर थ्री कार्बन, ये नंबर फोर कार्बन। तो इसका नाम कैसे लिखेंगे? थ्री कॉमा फोर डाई मिथाइल, क्योंकि दो मिथाइल ग्रुप है, और root chain, root name phenol. ठीक है, कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी? अब जरा इस कंपाउंड को देखो, यहां पर ओ सी एच थ्री डाला हुआ है, यहां पर मिथाइल डाला हुआ है, और यहां पर क्या डाल दिया इसने? आयोडीन। चलो इसका nomenclature करके बताओ। आ, बताओ इसका nomenclature करके कैसे होगा? How will you nomenclate this compound? इसमें OCH3 भी दे रखा है और CH3 भी दे रखा है। अब आपको यहां पर यह डाउट हो रहा होगा कि मैं बेस कंपाउंड किसको सिलेक्ट करूं, बेस कंपाउंड किसे सिलेक्ट किया जाना चाहिए, एनिसोल को या टॉलवीन को? तो आप जरा खुद एक बार सोचो कि टॉलवीन जो है वो केवल एक अल्काइल सब्स्टिट्यूएंट की वजह से बना है, है ना। आपका ये जो टॉलवीन अगर बनेगा तो केवल CH3 की वजह से बनेगा, एक सब्स्टिट्यूएंट है, लेकिन एनिसोल एक फंक्शनल ग्रुप की वजह से बन रहा है, तो डेफिनेटली आपको उसी को प्रीफर करना है। और क्योंकि अगर आप इसको प्रीफर करोगे तो आपका लोएस्ट सम रूल भी सेटिस्फाई हो जाएगा। तो इस कंपाउंड का नाम हो जाएगा टू आयोडो, अल्फाबेटिकली चलना पड़ेगा, फोर मेथाइल एनिसोल, ठीक है, two iodo four methyl anisole, ठीक है। चलिए अगला कंपाउंड देखो, यहां पर NH2, यहां पर ME और यहां पर ET। अब फटी फटी क्या, ये क्वेश्चन देख के फटी कि सर ये ME का मतलब क्या होता है? अब है कुछ नहीं, मिथाइल ग्रुप है। सर ये ET का मतलब क्या होता है? अब है कुछ नहीं, इथाइल फंक्शनल ग्रुप है, कुछ भी नहीं है, इजी है, इजी, jee Made Ejee. तो बताओ क्या नाम होगा? मिथाइल इथाइल अमाइन ग्रुप। दूसरा भी लिख देता हूं, नहीं हो गया, हाँ है ना अभी एक, F N O two E T, okay, F N O two E T. चलो करो, बताओ क्या नाम होगा इनका, कैसा नाम होगा, कैसन नाम पड़त रहली, कैसन नाम होत रहली, बतावा बतावा जरा जल्दी बतावा।
यहां पे तो सबको इजी समझ में ही गया होगा क्या होगा। ये पहला कार्बन होगा, ये दूसरा और ये चौथा। क्यों? क्योंकि ये एनिलीन बन जाएगा NH2 benzene ring के ऊपर। नाम कैसे लिखेंगे? फोर्थ कार्बन पर ethyl alphabetically preferable, second carbon पर मिथाइल और फिर एनिलीन। इसमें क्या होगा? कोई पेरेंट चेन नहीं बन रही है, आई I mean mean, कोई रूट या बेस कंपाउंड नहीं बन रहा है। जैसे वहां पर NH2 की वजह से एनिलीन आ गया, यहां पर ऐसा कोई मैंने आपको नाम नहीं सिखाया कि बेंजीन के ऊपर इथाइल होने से कोई कॉमन नेम आ रहा हो जिसे आप बेस कंपाउंड मान लो। बेंजीन के ऊपर NO2 आने से कुछ नहीं होता, बेंजीन के ऊपर फ्लोरीन आने से कुछ नहीं होता, तीनों के नाम आपको प्रीफिक्स में डालने। तो फिर लोएस्ट नंबर रूल लगाते हुए इसको वन बोलेंगे, इसको टू बोलेंगे और इसको फोर बोलेंगे। लोएस्ट नंबर रूल लगाना पड़ेगा, भले ही अल्फाबेटिकली इथाइल पहले आता हो, लेकिन मैं इसे प्रेफरेंस क्यों नहीं दे रहा हूं? क्योंकि इथाइल को मैं अगर नंबर वन बोलता हूं तो पहली बात तो लोएस्ट नंबर रूल फॉलो नहीं होगा, लोएस्ट सम रूल फॉलो नहीं होगा। तो लोएस्ट सम रूल को अगर आप चैलेंज दे रहे हो तो क्या इथाइल को नंबर वन देने पर कोई बेस कंपाउंड का नाम निकल कर आता है क्या, जैसे टॉलविन वॉल्विन नहीं आता, तो फिर इसको अवॉइड करो। लेकिन नाम लिखने के लिए A B C D E E E then F then N then benzene, four ethyl one fluoro two nitro benzene, four ethyl one fluoro two nitro benzene. ठीक है, कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? अब एक चौथा और एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग रूल, वो रूल ये कहता है that when the benzene ring is attached to an alkane chain, to an alkane chain containing a functional group, containing a functional group or that alkane chain have more than three carbon or three carbon, then it will become a substituent, then it will become a substituent which is named as phenyl. यानी अब बेंजीन, बेंजीन ना रहा, पेरेंट कंपाउंड ना रहा, अब वो सब्स्टिट्यूएंट हो गया। और जब कभी भी कोई चीज सब्स्टिट्यूएंट होती है वो हमेशा प्रीफिक्स में लगाई जाती है। सो इसीलिए and should be placed, and should be, and should be placed at prefix, not at suffix. आई बात समझ में? यानी यहां पर आपका बेंजीन का रिंग अगर किसी ऐसे अल्केन की चेन से जुड़ा है जिसके पास में फंक्शनल ग्रुप है, या उस अल्केन की चेन के अंदर तीन कार्बन या तीन से ज्यादा कार्बन की चेन है, तो वो कंपाउंड में बेंजीन रिंग का नाम बेंजीन की जगह आ जाएगा फिनाइल। क्या आ जाएगा? फिनाइल। और जो फिनाइल है वो सफिक्स की जगह पर कहां इस्तेमाल होगा? प्रीफिक्स में इस्तेमाल होगा। आओ एक एग्जाम्पल से इसे समझें। जैसे आपका बेंजीन का रिंग है और बेंजीन के रिंग पर ए, ए ये ऐसा आपको दिख रहा है। ओ, ये तो हेलीकॉप्टर जैसा नजर आता है। ये तो आपने कार्टून में देखा होगा, ऐसे ब्लूम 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 करके हेलीकॉप्टर उड़ते हैं। क्या आपने इसे कभी देखा है? ये तो बहुत अच्छा है। तो यहां पर आप लोग देख रहे हो कि एक कार्बन यहां पे, एक कार्बन यहां पे और एक कार्बन यहां पर, तीन कार्बन की चेन है, इसलिए यह कहलाएगी अब आपकी पेरेंट चेन। यह है आपकी पेरेंट चेन, और ये जो आपकी रिंग है ये हो जाएगा आपका सब्स्टिट्यूएंट। तब इस कंपाउंड का नाम कैसे लिखेंगे? One two and three, three carbon की लंबी चेन प्रोपेन प्रोपेन, जिसके दूसरे नंबर वाले कार्बन पर एक सब्स्टिट्यूएंट है, उसका नाम लिखेंगे टू फिनाइल प्रोपेन। समझे? समझे प्यारे बच्चे? अरे मेरे प्यारे बच्चे समझे कि नहीं समझे?
ठीक है। अच्छा, अब एक और एग्जाम्पल करके देखते हैं जरा, इसका बताओ मुझे, इस कंपाउंड का नाम क्या होगा? How will you name this compound? How will you name this किम्पुन किम्पुन किम्पुन? बताओ इस कंपाउंड का नाम क्या होगा? ओ यार गुलजारी लाल, हुण थोड़ा तो दसो यार, ओ यार क्या कर रहे हो, ओ इसका नाम दसो, दसो दसो जल्दी दसो, हुण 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 दबंग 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 दबंग। तो यहां पर एक कार्बन, दो कार्बन और तीन कार्बन है, उससे फर्क नहीं पड़ता कि तीन कार्बन है, इसके पास में फंक्शनल ग्रुप है, मतलब यही वाली चेन अगेन बन जाएगी आपकी पेरेंट चेन। और आप देखो मैंने नंबरिंग यहां से शुरू करी है क्योंकि फंक्शनल ग्रुप को छोटा नंबर देना है, तो दूसरे नंबर वाले कार्बन पर आ गया फिनाइल, तो इसका नाम हो जाएगा two phenyl propanoic acid. It will be called as two phenyl propanoic acid, two phenyl propanoic acid. ठीक है, कोई प्रॉब्लम? अब मुझे जरा इस क्वेश्चन को सॉल्व करके बताओ। मान लो ये बेंजीन की रिंग है टुई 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 ओ एच टुई, how will you name this compound? एक क्वेश्चन ये देता हूं मैं, हम्म, एक क्वेश्चन ये भी मुझे अच्छा दिख रहा है कि बेंजीन की रिंग है यहाँ पर टुई, फिर यहाँ पर अपने को नीचे ऐसा ले आना है, ऐसा ले आना है, यहाँ पर बी आर लगाना है, फिर यहाँ ऐसा ले आना है, यहाँ सी एच थ्री लगाना है, यहाँ बी आर लगाना है। एक तो ये कर लेते हैं, और एक क्वेश्चन वेरी गुड, ये वाला भी मैं करवाऊंगा, मेरे को ये क्वेश्चन भी अच्छा लग रहा है। अच्छा जेई वालों एक बात ध्यान रखना, ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में मत उड़ना, यही क्वेश्चन आते हैं तुम्हारे, अ, एग्जाम्स में, एग्जाम्स में यही क्वेश्चंस आते हैं, तो ज्यादा आप लोगों को सोचने की या ज्यादा लोड लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। इस तरीके के ही क्वेश्चंस आते हैं और आपको इस तरीके के ही क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी। चलो बताओ कैसे सॉल्व करोगे इनको, फटाफट सॉल्व करो, कैसे सॉल्व होगा ये?
तो देखो ऑब्वियसली अगर आप यहां से नंबरिंग शुरू करोगे वन, तो आपका अल्कोहल दूसरे पर और ये तीसरे पर आएगा। और अगर आप यहां से नंबरिंग शुरू करोगे वन, तो ये अल्कोहल इधर से भी टू पर आएगा और ये फिनाइल थ्री पर आ जाएगा। अब यहां पर आप जरा लोवेस्ट नंबर रूल लगाओ। आपका एक सब्स्टिट्यूएंट है फिनाइल की रिंग यानी बेंजीन, और एक है आपका अल्कोहल। तो आप यहां पर अगर नंबरिंग यहां से शुरू करोगे तो फिनाइल को भी छोटा नंबर मिल रहा है, अल्कोहल को भी छोटा नंबर मिल रहा है, इसीलिए हम लोगों को नंबरिंग शुरू करनी पड़ेगी वहीं से। अब इसको लिखेंगे कैसे? हम इसको लिखेंगे वन फिनाइल, तीन कार्बन की चेन है इसलिए प्रोपेन टू ओल, यानी यहां पर हमारा जो सब्स्टिट्यूएंट है वो सब्स्टिट्यूएंट क्या बन गया, फिनाइल, और हमारी जो तीन कार्बन की लंबी चेन है जिसमें अल्कोहल फंक्शनल ग्रुप है वो बन गई हमारी पेरेंट चेन। अगला देखो, यहां पर भी नंबरिंग यहां से शुरू करो या यहां से शुरू करो, इसको दूसरा और इसको तीसरा ही नंबर मिलेगा। लेकिन अगर यहां से शुरू करोगे तो इस फिनाइल को बेचारे को छोटा नंबर मिल जाएगा। तो लोवेस्ट नंबर रूल के हिसाब से ये नंबरिंग ठीक है, तो इसका नाम हो जाएगा two comma three dibromo, then dash, then one dash phenyl, एक दो तीन चार कार्बन की चेन है इसलिए प्रोपेन, ये इसका नाम होगा। आई बात समझ में? ठीक है। लेकिन ये वाले कंपाउंड में क्या होगा कि ये फंक्शनल ग्रुप सबसे ज्यादा प्रेफरेबल है, इसीलिए मुझे इसे छोटा नंबर देना पड़ेगा, तो इसको तो वन देना मेरी मजबूरी हो गई। ये हो गया टू, ये हो गया थ्री, तो ये हो गया फोर। तब हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। अब अल्फाबेटिकली चलो, अल्फाबेटिकली चलेंगे, इसकी बेटी उसकी बेटी अल्फा बेटी, तो ये हो गया टू ब्रोमो। फिर बी के बाद आता है एच, तो थ्री हाइड्रोक्सी, फिर पहले कार्बन पर फिनाइल और एक दो तीन चार कार्बन की चेन, इसलिए butanal. Two bromo three hydroxy, two bromo three hydroxy four fin, one, अरे sorry four phenyl, four phenyl butanal. इस तरीके से मेरे प्यारे बच्चों आपको इनको नॉमेनक्लेट करना पड़ेगा। बोलो बच्चों आया कि नहीं आया? आया क्या? आ गया बच्चों पक्का? अब जरा मुझे एक बात बताओ, अगर आपके पास में इस तरीके से एक बेंजीन आ जाए और इस तरीके से एक बेंजीन आ जाए, तो अब आप इनका नाम कैसे लिखोगे? अब आप बोलोगे सर ये तो दो बेंजीन आपस में जुड़े हुए हैं, तो क्या मैं एक बेंजीन को रूट पेरेंट मान लूं और एक को सब्स्टिट्यूएंट मान लूं? तो अगर मैं एक को सब्स्टिट्यूएंट मानूंगा तो ये हो जाएगा फिनाइल, और इसको अगर मैंने रूट माना पेरेंट माना तो ये हो जाएगा बेंजीन, फिनाइल बेंजीन। हाँ हो सकता है, या तो दोनों को पेरेंट मत मानो, आप किसी एक को पेरेंट मान सकते हो, दो को नहीं। तो अगर आपने एक को पेरेंट माना तो एक को सब्स्टिट्यूएंट मान लो, या दोनों को सब्स्टिट्यूएंट मान लो, दोनों को सब्स्टिट्यूएंट मान लो, ये भी ठीक है। डाइफिनाइल बोल लो या तो, ठीक है। चलो अब एक क्वेश्चन ये देखो, ऐसा का ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको फंक्शनल ग्रुप वाले केस में करवाया था, अल्डिहाइड्स वाले में। याद करो मैंने कहा था कि एक कार्बन है C H two, C H, C H two, इसके पास भी सी एच ओ, इसके पास भी सी एच ओ और इसके पास भी सी एच ओ। और मैंने कहा था कि अगर आप लंबी कार्बन की चेन मानोगे ऐसी एक दो तीन चार पांच, तो ये सी एच ओ छूट जाएगा। तो इस चक्कर में, इस चक्कर में क्या होगा, इस चक्कर में हम इन तीनों को अवॉइड करेंगे और इन्हें ही पेरेंट मान लेंगे, बस। मतलब हम यहां पर वो रूल तोड़ेंगे जिसमें हम फंक्शनल ग्रुप के कार्बन को लॉन्गेस्ट चेन का पार्ट मानते हैं। हम इनको लॉन्गेस्ट चेन का पार्ट नहीं मानते हुए इसको लॉन्गेस्ट चेन मानेंगे और इन तीनों को फंक्शनल ग्रुप सब्स्टिट्यूएंट मानेंगे। वैसे यहां भी देखो, यहां पर आपके कार्बन से इधर भी मिथाइल बेंजीन और इधर भी बेंजीन, तो इन दोनों बेंजीनों में से किसी को रूट मत मानो, इन दोनों को सब्स्टिट्यूएंट मानो और इसको मानो एक कार्बन का आपका पेरेंट। तो पहले कार्बन पर इधर और पहले कार्बन पर इधर, दोनों पर सब्स्टिट्यूएंट है, इसलिए इसका नाम हो जाएगा डाई फिनाइल, एक कार्बन की चेन इसलिए methane, diphenyl methane, it will be called as diphenyl methane. आई बात समझ में मेरे प्यारे बच्चों, मेरे बकासुरों? क्या आप लोगों को इसके अंदर कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत, किसी भी तरीके का कोई भी इशू? चलो, हम्म, जहां पर मैंने आप लोगों को ये मोनो सब्स्टिट्यूटेड सिखाया था, यहां पर एक नाम और लिख लो, सीएन। या तो इसको आप साइनोबेंजीन बोल लो या आप इसको बेंजोनाइट्राइल बोल लो, बेंजोनाइट्राइल बोल लो, ठीक है। कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? चलिए, तो विद दिस आपका ये nomenclature वाला पार्ट कंप्लीट हो गया। लेकिन यहां पर मैं आपको कुछ और भी एक इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहूंगा। यहां पर मैंने एक पेज एक्स्ट्रा छोड़ दिया। चलिए यहां पर हम लोग बात करेंगे सम कॉमन प्रीफिक्सेस की, जिसमें सबसे पहले हम लोग बात करेंगे in di substituted, in di substituted benzenes की। तो मेरी बात समझना, अगर आपके बेंजीन रिंग के पहले कार्बन और दूसरे कार्बन पर कोई सब्स्टिट्यूएंट आ जाता है तो इसके लिए प्रीफिक्स इस्तेमाल होगा ऑर्थो। वहीं पर अगर आपके बेंजीन के पहले कार्बन पे और बेंजीन के तीसरे कार्बन पर अगर सब्स्टिट्यूएंट आ जाए तो इसके लिए प्रीफिक्स इस्तेमाल होगा मेटा। ओ मार्क जकरबर्ग वालो, जकरुद्दीन वालो, जकरू बुगरू वालो, ये मेटा फेसबुक कंपनी नहीं है, ये इंस्टाग्राम वाला मेटा नहीं है, ये इससे पुराना वाला मेटा है, वो तो बाद में आया, वो मेटा का बेटा है वो तो।
चाप लो, ये हो जाएगा पहला कार्बन और ये हो जाएगा चौथा कार्बन। तो ऐसी कंडीशन के लिए वर्ड इस्तेमाल होता है पैरा, प्रीफिक्स इस्तेमाल होता है पैरा। लोग बड़े आलसी हैं, ऑर्थो को आजकल केवल ओ से लिख देते हैं, मेटा को केवल एम से लिख देते हैं, पैरा को केवल पी से लिख देते हैं। पप्पी समझ में आया क्या छोटे? जल्दी बोल छोटे, मगज में आया क्या छोटे? पक्का? चलो तो मान लीजिए कि आपके पास में बुम बुम आ गया, मतलब बेंजीन का रिंग आ गया, यहां पर क्लोरीन, यहां पर क्लोरीन, तो पहले और दूसरे कार्बन पर सब्स्टिट्यूएंट है, तो इसके लिए वर्ड इस्तेमाल होगा ऑर्थो। ऑर्थो के बाद डाइक्लोरो, डाइक्लोरो के बाद में बेंजीन। मान लीजिए आपके पास में बेंजीन रिंग आ गया, यहां पर ओ सी एच थ्री आ गया और यहां पर मान लो आ गया सी एच थ्री, तो इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे ऑर्थो, फिर लिखेंगे मिथाइल, और ये parent ring O C H three is anisole, तो ऑर्थो मिथाइल एनिसोल। समझे? मतलब दो एक जैसे सब्स्टिट्यूएंट होना जरूरी नहीं है। मान लो यहां पर आ गया एन एच टू और यहां पर आ गया ब्रोमीन, तो इसको क्या बोलेंगे? ऑर्थो ब्रोमो एनिलीन। समझ में आया बात? गुलजारी लालू, ओए लालो, समझ में आया क्या लालो? यहां पर क्लोरीन, यहां पर क्लोरीन, क्या बोलेंगे? मेटा डाइक्लोरो बेंजीन। यहां पर अगर यहां आयोडीन आ गया, यहां आयोडीन आ गया, तो क्या बोलेंगे? पैरा डाई आयोडो बेंजीन। तो फिर इस कंपाउंड का नाम क्या होगा? N H two N O two. तो इस कंपाउंड का नाम हो जाएगा पैरा नाइट्रो, क्योंकि चौथे नंबर वाले कार्बन पर नाइट्रो, पहले पे वन, और ये एनिलीन बन जाएगा पेरेंट चेन, तो para nitro aniline will be the name, para nitro aniline will be the name. समझ गए प्यारे बच्चे? कोई प्रॉब्लम इसके अंदर, कोई दिक्कत? पक्का? Hundred percent clear, hundred percent clean, पक्का श्योर?
चलिए तो गाइज इसके साथ हमारा पूरा nomenclature वाला पार्ट यहां पर कंप्लीट होता है। अब मैं एक काम करता हूं कि क्योंकि मुझे isomerism पढ़ाना है और isomerism ज्यादा बड़ा पार्ट नहीं है, इसलिए आप एक काम करो, एक दो मिनट का ब्रेक ले लो, मतलब ब्रेक क्या लेना, पॉज कर लो, यहां तक सब कुछ रिवाइज कर लो, कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो कमेंट सेक्शन में डाल दो, अदरवाइज एक बार प्रॉपर तरीके से अच्छे तरीके से रिवाइज कर लो, फिर अपन शुरू करेंगे isomerism. देखो बेटा, जेई के अंदर isomerism की बहुत इंपॉर्टेंस होती है, क्योंकि एक tautomerism करके कॉन्सेप्ट होता है, वो कैसे फंसाता है जेई में हमको कि मान लो आपने एक रिएक्शन करी, रिएक्शन करने पर आपको एक प्रोडक्ट मिला जो आपकी एनसीईआरटी में भी लिखा है, आपको मैंने भी लिखवाया, लेकिन जेई वाला क्या करेगा, उससे एक स्टेप आगे चल के tautomerism लगा देगा। तो जब उस पर्टिकुलर आंसर के अंदर tautomerism होने लगेगा तो कंपाउंड बदल के कुछ और हो जाएगा, और वो जो कंपाउंड कुछ और हो जाएगा वो ज्यादा स्टेबल है, और केमिस्ट्री के हिसाब से जो कंपाउंड इस दुनिया में ज्यादा स्टेबल होता है वही बन के तैयार होता है। तो हम लोग जब जेई में आंसर लगाएंगे तो हम सोचेंगे कि अरे Mritunjay सर ने तो ये रिएक्शन करवाई थी, इसमें लेट से इमाइन बनेगा या लेट से इसमें कीटो बनेगा, लेकिन कीटो का टॉटोमेराइजेशन होकर वो इनॉल बन गया और इनॉल ज्यादा स्टेबल दिख रहा है, तो जेई के ऑप्शन में इनॉल भी रहेगा। और जब tautomerism होता है तो खुली चेन ऐसी फोल्ड होकर ऐसी कॉइल हो जाती है, ऐसा रिंग जैसा दिखने लग जाती है। हम सोचते हैं कि यार रिएक्शन तो लंबी कार्बन की चेन की है तो प्रोडक्ट भी लंबी कार्बन का चेन होगा, ये साइक्लिक रिंग तो हो नहीं सकती, और वहां हम खा जाते हैं मात। तो tautomerism बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ isomerism मैं अभी नहीं पढ़ाऊंगा, वो क्यों नहीं पढ़ाऊंगा वो मैं आपको जब कॉन्सेप्ट कराऊंगा तब बताऊंगा, लेकिन अभी जरा इतना नोट कर लो, फिर अपन चलते हैं आगे। चलो तो फिर बिना टाइम वेस्ट करे अब आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं मच्छर को मारना। सॉरी, मच्छर आ चुका है, ये मच्छर को नहीं मारा तो ये हमें डेंगू मलेरिया दे सकता है, इसलिए पढ़ाई लिखाई छोड़ के आओ हम मच्छर मारें। चलिए तो स्टार्ट करते हैं isomerism. isomerism अगर आप किसी इंस्टीट्यूट से जाकर पढ़ाई करोगे तो वो लोग इसको एक पूरा सेपरेट चैप्टर की तरह लेते हैं। मतलब स्पेसिफिकली जो jee advanced की तैयारी वगैरह करते हैं उनको तो ये एक प्रॉपर चैप्टर की तरह लेना पड़ता है। और प्रॉब्लम ये आ जाती है कि इसके अंदर कुछ ऐसी चीजें आती हैं जिसके बारे में इनिशियली आपको नॉलेज ही नहीं होता, इसके लिए आपको पूरी केमिस्ट्री पढ़ी हुई होनी चाहिए। सो, मैंने क्या किया है, isomerism को पूरा यहां पर नहीं पढ़ाऊंगा। isomerism का आज मैं आपको केवल एक ही टाइप पढ़ाऊंगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन जो दूसरा टाइप का isomerism है उसमें भी जो दो टाइप के isomerism है वो तो अपने को अगले चैप्टर में ही देखने को मिल जाएंगे, हाइड्रोकार्बन में।
लेकिन जो हमारा ऑप्टिकल isomerism रहेगा वो हमको class 12 के चैप्टर नंबर 1 हेलो अल्केन हेलो अरीन के अंदर देखने को मिलेगा। सो इन शॉर्ट केमिस्ट्री में आप isomerism पूरा पढ़ लेते हो, लेकिन वो अलग-अलग हिस्सों में बटा हुआ है और हम उसे वैसे ही पढ़ेंगे, क्योंकि जब आप लोग सिस ट्रांस इस तरीके का isomerism देखोगे, sea horse projection, Newman projection देखोगे, तो वो आपको हाइड्रोकार्बन में पढ़ने में मजा आएगा। जब आप ऑप्टिकल isomerism पढ़ोगे तब आप हेलो अल्केन हेलो अरीन पढ़ोगे तो आपको वो वहीं पढ़ने में मजा आएगा। यहां अगर मैं पढ़ा दूंगा ना तो आपको लिंक नहीं बनेगी, आपका दिमाग खराब हो जाएगा। इसीलिए हम यहां पर isomerism के अंदर वही चीज पढ़ेंगे जो अभी आप समझ पाओ। जो चीज अभी हम समझ नहीं पाएंगे, जिसके अंदर हमें थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आएगी, वो हम उसे उसी चैप्टर में पढ़ेंगे, तो वहां पर आपको कभी कोई तकलीफ नहीं आएगी। तो अगर आप लोग भी JEE का प्रिपरेशन कर रहे हो तो कभी भी isomerism को पूरे चैप्टर को एक साथ मत पढ़ना अनलेस आपने पूरा सिलेबस ना पढ़ा हो। हाँ, अगर आपने पूरी केमिस्ट्री का सिलेबस पढ़ लिया है, आप ड्रॉपर हो, तो आप isomerism का सेपरेट चैप्टर ले सकते हो, क्योंकि आप सब कुछ कहीं ना कहीं पढ़ चुके हो। समझ में आया? तो यार इतना ज्ञान बांटने के बाद isomerism की तरफ चलते हैं। वो isomerism क्या होता है गुलजारी लाल? तो isomerism वो होता है, isomerism इज अ फिनोमिनन, ये एक फिनोमिनन होता है जिनके अंदर कंपाउंड्स का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम होता है, compounds have, compounds have the same molecular formula, compounds का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होता है, but they have different properties, लेकिन इनकी जो प्रॉपर्टीज होती है वो डिफरेंट हो जाती है। They have different properties. इस फिनोमिनन को isomerism बोलते हैं, इस फिनोमिनन को isomerism बोलते हैं। तो हम यहां पर ऐसा लिख सकते हैं, isomerism is a phenomenon, is a phenomenon जिसके अंदर compounds having same molecular formula but different property. अब मेरे प्यारे बच्चों, isomerism दो तरीके का होता है। एक होता है आपका structural isomerism, structural isomerism, S T R U C T U R, structural isomerism, और दूसरा होता है मेरे प्यारे बच्चों स्टीरियो isomerism. देखो स्ट्रक्चरल isomerism को तो अभी अपन पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके अंदर, लेकिन ये जो स्टीरियो isomerism है ये मैं आपको अभी थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूंगा, बाकी चीजें डिस्कस करेंगे बाद में। स्टीरियो का मतलब होता है थ्री डायमेंशनल। तो बेसिकली स्टीरियो isomerism का मतलब होता है इसके अंदर कंपाउंड्स का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम होता है, but they have different arrangement of atom, but they have different arrangement of atoms in the three dimensional space, यानी कि यहां पर बात हो जाएगी थ्री डी की। यानी फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास में ये है एक ट्राइपॉड स्टैंड है, लेट से कैमरा है गोप्रो और इसके नीचे अपना है ट्राइपॉड स्टैंड है, तो आप देखो ये एक लेग, ये एक लेग और ये एक लेग, ये थ्री डायमेंशनल स्पेस में अरेंज्ड है। दिख रहा है सबको? ये थ्री डायमेंशनल स्पेस में अरेंज्ड है, this is having a three dimensional area. तो अब ये अगर अरेंजमेंट में कोई बदलाव आ जाए, मतलब इमेजिन करो एक ट्राइपॉड जिसकी तीन टांग है और एक ये बीच में से टांग निकली हुई है, चार टांग वाला ट्राइपॉड। अब अगर एक ट्राइपॉड में अरेंजमेंट ऐसा है, इसी के जैसा एक और ट्राइपॉड हो, उसमें ये अरेंजमेंट अलग हो जाए, लेट से ये जो है ये ऐसा पीछे की तरफ आ जाए, कुछ ऐसा दिखने लग जाए। आ रही है बात समझ में? तो क्या बोलोगे आप कि सर दोनों ट्राइपॉड तो बिल्कुल सेम दिख रहे हैं, सेम कंपनी के, सेम कलर के, सेम साइज, सेम वेट, लेकिन ससुरे की चौथी टांग अलग है, इसकी चौथी टांग नीचे लटकी हुई है, एक की चौथी टांग पीछे की तरफ है। बात समझ में आ गई आपको? तो यहां पर मॉलिक्यूल्स के अंदर, कंपाउंड्स के अंदर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम होता है, बट उनके जो एटम्स अरेंज्ड होते हैं ना वो थ्री डायमेंशनल स्पेस में अलग-अलग साइड पर होते हैं, उसको स्टीरियो ISOMERISM बोलते हैं। स्टीरियो ISOMERISM के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा ज्योमेट्रिकल ISOMERISM, दूसरा आपको देखने को मिलेगा कन्फॉर्मेशनल ISOMERISM, और तीसरा आपको देखने को मिलेगा ऑप्टिकल ISOMERISM। Optical isomerism. तो टेक्निकली ये तीन तरीके के ISOMERISM होंगे जो आप लोगों को आगे चल के देखने पड़ेंगे। लेकिन गाइस गुड न्यूज ये है कि अभी हम लोग ये तीनों के तीनों के बारे में कोई बात नहीं करेंगे, अभी हम इन तीनों के बारे में कोई बात नहीं करेंगे, जिसमें कि ये जो कन्फॉर्मेशनल और ज्योमेट्रिकल ISOMERISM है ये हम हाइड्रोकार्बन्स नाम के चैप्टर में, इसके बाद वाले चैप्टर में डिस्कस करेंगे, और ये हम लोग डिस्कस करेंगे हेलो अल्केन हेलो अरीन में। अब हम बात करेंगे स्ट्रक्चरल ISOMERISM की प्रॉपरली। इसके अंदर पांच अलग-अलग टाइप्स देखने को मिलते हैं, उन पांचों टाइप की अपन डिस्कस करेंगे डिटेल में। जरा पहले एक बार इसको ध्यान से देख लो, कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो पूछ लो, और नहीं तो हम आगे बढ़ते हैं और हेडिंग डालते हैं स्ट्रक्चरल ISOMERISM. चलिए हेडिंग डालिए स्ट्रक्चरल ISOMERISM, स्ट्रक्चरल ISOMERISM. अब गाइस स्ट्रक्चरल ISOMERISM के अंदर क्या होता है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम होता है, बट इनके कंपाउंड्स के अंदर स्ट्रक्चर में डिफरेंस होता है। They have different structure. वही तू समझ रहा है, इनके स्ट्रक्चर में डिफरेंस होता है। वो कोई टिंगा होगा, वो कोई लंबा होगा, वो कोई मोटा होगा, तो कोई पतला होगा। समझ में आ रही है बात? रहेंगे सब एक जैसे। इमेजिन करो तुम वो एड देखते हो, पहले मैं बहुत मोटा था, फिर मैंने खाया बाबा रामदेव का ये चूर्ण, अब मैंने अपना वजन 50 किलो कम कर लिया है। और फिर वो बिफोर एंड आफ्टर का फोटो लगाते हैं, तो बिफोर वाला भी वही है, आफ्टर वाला भी वही है, लेकिन दोनों में साइज का फर्क हो गया। समझ रहे हो? एक को 4 किलोमीटर की लंबी पेंट पहननी पड़ती थी, इतना चौड़ा था वो, उसको 4 किलोमीटर लंबी पेंट लगती थी, और अब वो 32 इंच की पेंट पहनता है। कॉन्सेप्ट समझ में आया? मतलब यहां पर भी कंपाउंड्स का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होगा, लेकिन उनके स्ट्रक्चर के अंदर ही डिफरेंस होगा। ठीक है, स्ट्रक्चरल isomerism टोटल 5 तरीके का होता है। सबसे पहला होता है चेन isomerism, दूसरा होता है पोजीशन isomerism. पता नहीं क्यों ये पोजीशन isomerism बोलते ही मेरे दिमाग में इतना गंदा ख्याल आया, मतलब इतना वल्गर हो चुका है, मैं पूरा बर्बाद हो चुका हूं, साला नरक में जगह नहीं मिलेगी मेरे को। बायो वाले नहीं हो ना तुम, वरना तुम समझ जाते। चलो, पोजीशन के बाद फंक्शन या फंक्शनल isomerism, चौथा metamerism और पांचवा tautomerism. तो कुल ये 5 प्रकार के isomerism अपने को पढ़ने हैं, जिसमें सबसे ज्यादा खास जो रहेगा वो ये tautomerism रहेगा। इसके अंदर एकदम से वक्त बदल जाएंगे, जज्बात बदल जाएंगे, हालात बदल जाएंगे, लेकिन ऊपर के चार चकाचक रहेंगे, नॉर्मल रहेंगे। चलो तो एक एक करके सब डिस्कस करना शुरू करते हैं। I hope आप लोग वीडियो पॉज कर करके साथ साथ में लिखते चल रहे हो, साथ साथ में नोट्स बनाते चल रहे हो। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे चेन isomerism की। Now imagine करो आपके पास में कंपाउंड है C H three, C H two, C H two, C H two, C H three, N pentane, यानी 5 कार्बन की लंबी चेन पेंटेन पेंटेन। अरे 5 कार्बन की लंबी चेन पेंटेन पेंटेन, इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा? 5 कार्बन 12 हाइड्रोजन, है ना। लेकिन क्या आप जानते हो कि मेरे पास में कंपाउंड और हो सकता है C H three, C, C H two, C H, C H two, C H three. It is called as two methyl butane, चार कार्बन की लंबी चेन ब्यूटेन ब्यूटेन। लेकिन जब आप इसका एमएफ देखोगे यानी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, ये हो जाएगा सी फाइव एच ट्वेल्व। मतलब आप देखो दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है। अब एक कंपाउंड और आ सकता है इसके अंदर C H three C, C H three, C H three, C H three. इस कंपाउंड का नॉमेनक्लेट करोगे तो ये हो जाएगा two comma two dimethyl propane, तीन कार्बन की लंबी चेन प्रोपेन प्रोपेन। इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या हो सकता है? सी फाइव एच ट्वेल्व। अब आप देखिए इन तीनों कंपाउंड्स को ध्यान से, इन तीनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, लेकिन इन तीनों के अंदर लंबाई में फर्क है। किसी का लंबा आ, क्या बोल रहा हूं मैं, अश्लीलता, मेरे दिमाग में अश्लीलता भर चुकी है। ओ वही वही वही, तुम क्या बोलती, तुमको बिल्कुल समझ नहीं आती। इसमें पांच कार्बन की लंबी चेन होती, इसमें चार कार्बन की लंबी चेन होती, तो इसमें तीन कार्बन की लंबी चेन होती। तो आपने क्या देखी, molecular formula same, compounds that have same molecular formula but they have different chain length, they have different chain length, different chain length of the parent compound. जो पेरेंट कंपाउंड है उसकी चेन लेंथ में फर्क है। तो ये हो गया आपका चेन isomerism. क्या आपको चेन पड़ा? क्या आपको चेन पड़ा? ये पढ़ के बताओ चेन्नई का नाम चेन्नई क्यों पड़ा? वो क्योंकि वहां पे सब लुंगी पहनते हैं, पेंट कोई पहनता ही नहीं है, और अगर पेंट नहीं पहनेंगे तो इसमें चेन भी नहीं होगी, इसलिए चेन्नई। <laughs> गंदा जोक, चल कोई बात कोई बात नहीं, कभी कभी होता है। कट कर देना यार भैया एडिटर। अरे तू तो ऐसा बोल रहा है कि तेरे पास में एडिटरों की लाइन लगी है, मैं खुद ही एडिटर हूं, मैं खुद ही काट दूंगा। चलो दूसरा है पोजीशन isomerism. अब गाइस पोजीशन isomerism का मतलब क्या होगा? मतलब यहां पर आपके कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम होगा, but there will be different position, but there will be the different position of functional group और may be different position of double double triple triple bonds. Double bond और ट्रिपल बॉन्ड की पोजीशन में फर्क होगा। कैसे, आओ मैं आपको दिखाता हूं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहां पर देखें तो C H three, C H two, C H two, R.
टू। इस कंपाउंड का नाम क्या होगा? वन प्रोपेन वन ऑल। लेकिन आई जो ये भी तो हो सकता है ना प्रोपेन टू ऑल, क्या ये नहीं हो सकता है क्या प्रोपेन टू ऑल हो सकता है? अच्छा, इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा? तीन कार्बन, तीन चार पांच छह सात आठ हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन। इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा? तीन कार्बन, आठ हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन। तो एज यू कैन सी, ये और ये दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, बट इनके अंदर फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन में डिफरेंस है। और एक एग्जांपल देख लो, C H three C H two C H two C H double bond C H two, एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन की चेन, इसलिए पेंटेन सॉरी पेंट वन इन। ओए ये वही पेंट है जो मैंने आज फिर नहीं पहनी है और शायद इसीलिए मेरा घुटना ठुक चुका है क्योंकि मैं पेंट नहीं पहनता और घूमो नंगे पुंगे पैर लेके। अच्छा, दूसरे वाले केस में क्या होगा? C H three C H two C H double bond C H C H three. अच्छा, यहां पर इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पांच कार्बन दस हाइड्रोजन वाला होगा। यहां पर भी इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन और दस हाइड्रोजन वाला होगा। तीन तीन चार, हाँ ठीक है। लेकिन इस कंपाउंड का नाम क्या होगा? इसका नाम होगा पेंट टू इन, क्योंकि अब दूसरे और तीसरे कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड। तो क्या आप सभी लोगों को फंक्शनल isomerism समझ में आया? क्या आप सभी लोगों को फंक्शनल isomerism समझ में आया? ओ सॉरी, पोजीशन। और एग्जाम्पल बताऊं, देखो और एग्जाम्पल, एग्जाम्पल तो अपने पास में इतने सारे हैं, इतने सारे हैं, इतने सारे हैं कि मैं क्या बताऊं। Benzene one comma two Sunny Deol, I mean diol, benzene one comma two diol, ये हो जाएगा बेंजीन वन कॉमा थ्री डायोल, और ये हो जाएगा benzene one comma four diol, one comma four diol. अब आप देखो इन सभी का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, सभी के अंदर एक एक बेंजीन की रिंग है, मतलब छह छह कार्बन होंगे, आठ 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 हाइड्रोजन होंगे और दो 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 ऑक्सीजन होंगे। तो ये आपका हो गया पोजीशन isomerism. अब पोजीशन isomerism के बाद में जब हम लोग तीसरे कंपाउंड, अ, isomerism की तरफ चलेंगे, that is your फंक्शनल isomerism. अब हम बात करेंगे यहां पर हमारे फंक्शनल isomerism के बारे में। अब देखो फंक्शनल isomerism के अंदर क्या होगा, they have same molecular formula but they have different functional group. बहुत बढ़िया एग्जाम्पल के साथ अपन शुरू करें अगर, तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास में आ जाए C H three, C H two, C H two, C H O, नहीं आ, ये होगा इस कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा देशवासियों, तीन कार्बन, तीन चार पांच छह, छह हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन। इस कंपाउंड को बोलेंगे प्रोपेनल। किसका नल? प्रोपेनल। इधर का नल उधर का नल, हम मिलकर बोलेंगे प्रोपेनल। लेकिन अगर आप इस कंपाउंड को देखोगे तो ये हो जाएगा मेरा देशवासियों प्रोपेन टू ऑन। लेकिन मैं आपसे जानना चाहता हूं मेरा मित्रों, इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या दिखाई दे रहा है? दिखाई दे रहा है क्या? तीन कार्बन, आठ, छह हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन, बिल्कुल दिखाई दे रहा है। मतलब मित्रों इन दोनों के अंदर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम है, लेकिन ससुरा फंक्शन ग्रुप ही चेंज हो गया है। और एक एग्जांपल देखो, C H three C triple bond N, इसको बोलेंगे इथेन नाइट्राइल। लेकिन आप ये भी तो देख सकते हैं कि कभी-कभी नाइट्रोजन जुड़ जाता है मेरा बच्चों। इसको सी एन ले लीजिए और इसको एन सी ले लीजिए। अंकल जी पानी पिला दीजिए, मेरा गला सूख रहा है। तो ये हो जाएगा आइसोनाइट्राइल। तो देखो दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम ही है, दो कार्बन दोनों में दिख रहे हैं, तीन हाइड्रोजन और एक, अ, नाइट्रोजन। देखिए तो इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या लिखोगे, दो कार्बन तीन हाइड्रोजन एक नाइट्रोजन। इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या लिखोगे, दो कार्बन तीन हाइड्रोजन एक नाइट्रोजन। पानी पानी पानी, अंकल जी पानी पिला दीजिए, मेरा गला सूख रहा है। समझ में आई बात तुम लोगों को? समझ में आया कि नहीं आया? This is your functional isomerism, this is your functional isomerism. और एग्जाम्पल देखिए फंक्शनल isomerism का। फॉर एग्जाम्पल अपने पास में आ गया C H three C O O H और अपने पास में आ गया C H three O C H three.
ठीक है, ये देखो, अब इसको क्या बोलेंगे, इथेनॉइक एसिड, और इसको क्या बोलेंगे, C double bond O C H three, ये तो वो हो गया अपना ester, R C double bond O C H three. तो इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे ओ ए। दोनों तरफ एक एक कार्बन है, ये कार्बन मेन फंक्शनल ग्रुप नहीं, ये वाला कार्बन मेन फंक्शनल ग्रुप और ये सब्स्टिट्यूएंट, तो ये हो गया आपका मिथाइल मीथेनोएट, मिथाइल मीथेनोएट। दोनों के अंदर आपको दो कार्बन, चार हाइड्रोजन, दो ऑक्सीजन दिखाई दे रहे हैं। इसके अंदर भी दो कार्बन, चार हाइड्रोजन और दो ऑक्सीजन दिखाई दे रहे हैं। तो ये हो गया आपका एक और फंक्शनल isomerism का एग्जाम्पल। समझ में आया कि नहीं मेरे देशवासियों, मेरे बच्चों, मेरे बकूड़ों, मेरे राज दुलारों? हाँ ठीक है, चलिए तो इसके बाद में चौथा आता है, चौथा आता है metamerism. चौथा आता है metamerism. बेटा metamerism के अंदर क्या होता है, अल्काइल ग्रुप की लेंथ में फर्क होता है on the both side of functional group, यानी कि compounds having same molecular formula but they have different size of alkyl group on the either side of, या on the both side लिखना चाहिए मुझे, on the, on the both side of अपना फंक्शनल ग्रुप। समझते हैं इसको कैसे करेंगे। देखो जैसे मान लीजिए कि अपने पास में कंपाउंड है C H three, C H two O, C H two, C H three, ये ईथर हो गया, और ईथर में केवल प्रीफिक्स आता है अल्कोक्सी अल्केन। अब इधर भी दो कार्बन की चेन, इधर भी दो कार्बन की चेन, तो मैं इस चेन को सब्स्टिट्यूएंट मान लेता हूं और इसको फंक्शनल ग्रुप मान लेता हूं। सो इसका नाम हो जाएगा इथाइल, सॉरी इथॉक्सी, और ये पेरेंट चेन मान लेता हूं इसको, तो ये हो जाएगा इथेनोएट, नहीं इथॉक्सी इथेन, ये हो जाएगा इथॉक्सी इथेन। अब आप यहां पर देख रहे हो ऑक्सीजन आपका जो फंक्शनल ग्रुप है, इसके इधर भी दो कार्बन है, इधर भी दो कार्बन है, तो इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो जाएगा चार कार्बन, तीन तीन छह सात आठ नौ दस, दस हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन। लेकिन आप ये भी तो देख सकते हो कि अगर यहां पर आ जाए C H three, C H two, C H two O, C H three, तो अब ये हो जाएगा आपका लंबा फंक्शनल ग्रुप वाला काम, आई मीन लंबी कार्बन की चेन, और ये हो जाएगा आपका प्रीफिक्स वाला नाम। तो इसको क्या बोला जाएगा? इसको बोला जाएगा मेथॉक्सी, मेथॉक्सी प्रोपेन। लेकिन इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है? वही सेम होगा, सी फोर एच टेन ओ। तो अब आप यहां पर देख रहे हो कि इसके ऑक्सीजन के साइड में एक तरफ तो तीन कार्बन की चेन है और एक तरफ केवल एक कार्बन की चेन है, लेकिन यहां पर इसके ऑक्सीजन के दोनों तरफ दो दो कार्बन की चेन है। तो molecular formula same, functional group same, सब कुछ सेम, लेकिन फंक्शनल ग्रुप के दोनों साइड में जो चेन की लेंथ है अल्काइल ग्रुप की वो बदल गई। उधर वाले में दोनों तरफ इथाइल इथाइल है, दो दो कार्बन, इधर एक तरफ मिथाइल हो गया और एक तरफ प्रोपाइल हो गया। समझ में आई बात? समझ में आई बात? और एग्जाम्पल देखना चाहते हो? देखो और कहां पर एग्जाम्पल अपन इसका लगा सकते हैं। जैसे मान लीजिए अपने पास में आ गया C H three, C H two, C double bond O, C H two, C H three, इसका नाम क्या हो जाएगा? पेंटेन थ्री ओन। इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूले में आपको पांच कार्बन दिखाई देते रही, हाइड्रोजन तीन तीन छह सात आठ नौ दस, तीन तीन छह सात आठ नौ दस और एक ऑक्सीजन। और सेम अगर आप यहां पर देखोगे कि इस वाले केस में मैं क्या कर रहा हूं, इसको कर रहा हूं C H three C H two C H two C double bond O C H three. अब इस कंपाउंड का नाम हो जाएगा पेंटेन टू ओन और इसका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला वो सेम है सी फाइव एच टेन ओ। लेकिन आप क्या देख रहे हो, आप देख रहे हो कि इसका ये जो डबल बॉन्ड ऑक्सीजन वाला जो फंक्शनल ग्रुप है सी डबल बॉन्ड ओ यानी कीटोन, इसके इधर दो कार्बन की चेन, इधर दो कार्बन की चेन, लेकिन इस तरफ आपका जो सी डबल बॉन्ड ओ नाम का फंक्शनल ग्रुप है इसके एक तरफ एक ही कार्बन है और एक तरफ तीन कार्बन है। तो ये हो गया आपका metamerism. बोलो बेटा, क्या तुम्हें मेटा समझ में आया? बेटा मेटा मेटा बेटा बेटा मेटा मेटा बेटा बेटा मेटा, समझ में आया कि नहीं? ए बेटा समझ में आया कि नहीं आया? क्या आया कि नहीं आया मेरे बच्चों? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे चौथे isomerism की, जिसका नाम है tautomerism. क्या हम आगे बढ़ सकते हैं मेरे बच्चों? चलिए बहुत बढ़िया।
चलो सो गाइस tautomerism के अंदर क्या होगा, आप ध्यान से इस चीज को देखना। अपने पास में एक एक्स नाम का एटम है, इसके पास में एक हाइड्रोजन है, ये सिंगल बॉन्ड से जुड़ा है वाई से और ये वाई डबल बॉन्ड से जुड़ा है जेड से। ठीक है, आपको क्या कंडीशन समझ में आई? एक एक्स नाम का एटम है जिससे हाइड्रोजन जुड़ा है, वो जुड़ा है वाई से सिंगल बॉन्ड से, उनके बीच में डबल बॉन्ड है। अब जब tautomerism होगा तो यहां पर यह देखा जाएगा कि ये जेड को मचेगी खुजली और इस वजह से ये जेड इस डबल बॉन्ड को कर लेगा विड्रॉ। तो इस वजह से अब आप लोग देखेंगे कि Y और Z में बन गया एक सिंगल बॉन्ड। आप यहां पर देख पाएंगे कि आपके Y और Z में बन गया सिंगल बॉन्ड। और अभी कुछ देर के लिए इमेजिन करो कि ये जो डबल बॉन्ड है ये वाला, ये हाइड्रोजन आई मीन ये बॉन्ड Z ने इधर खींच लिया। अब क्या होगा, अब ये Y बोलेगा धोखा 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 धोखा। क्यों? क्योंकि Y को तो चाहिए डबल बॉन्ड, लेकिन अब Y का हो गया सिंगल बॉन्ड और X के साथ में ये सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। तो X बोलेगा रो मत, तेरे को एक डबल बॉन्ड चाहिए ना, तेरा उसमें हो जाएगा। हाँ, तो ये क्या करेगा, ये X अपने ही हाइड्रोजन की लगा देगा और इसके डबल बॉन्ड को यहां भेज देगा। तो यहां पर X और Y में आ जाएगा डबल बॉन्ड। तो सब कुछ सेट है, लेकिन अब बस एक प्रॉब्लम है कि यह हाइड्रोजन बोलेगा धोखा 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 धोखा, तो ये Z बोलेगा अरे पगले, ये Y का जो मैंने एक सिंगल बॉन्ड खींचा है, मतलब जो Y का एक बॉन्ड जो मैंने खींचा है ये, इसका मैं क्या करूंगा, आजा मेरे पास, आजा मेरी गाड़ी में बैठ जा, आजा मेरी गाड़ी में बैठ जा। तो ये हो गया आपका हाइड्रोजन इधर। And this effect, this phenomenon is called as tautomerism. So basically tautomerism is a phenomenon, ये एक ऐसा फिनोमिनन है in which two constitutionally, two constitutionally different molecules, यानी ऐसे मॉलिक्यूल्स जो टेक्निकली एक दूसरे से बहुत ज्यादा डिफरेंट है, मतलब इतने डिफरेंट हैं कि एक नॉन एरोमेटिक होगा तो एक एरोमेटिक होगा, बहुत डिफरेंट होते, तो they are constitutionally different molecules but They are in dynamic equilibrium, but ये दोनों एक दूसरे के साथ में डायनेमिक इक्विलिब्रियम पे आ जाते हैं because of transfer of, because of transfer of atoms. और ये एटम्स भी कौन से होते हैं? मोस्टली प्रोटॉन, यानी केवल और केवल H plus. यानी कि ये मॉलिक्यूल और ये मॉलिक्यूल एक दूसरे से बिल्कुल अलग है, इनका बेस ही अलग है। कॉन्स्टिट्यूशनली ये दोनों मॉलिक्यूल एक दूसरे से अलग है, लेकिन फिर भी इक्विलिब्रियम में है। इक्विलिब्रियम में होने का मतलब है अगर ये टूटेगा तो ये बनेगा, अगर आपकी रिएक्शन फॉरवर्ड जा रही है। लेकिन अगर मैं कंडीशंस में चेंज कर दूं तो ये वापस से बैकवर्ड जाने लगेगा और वापस से ये बनने लगेगा, जिससे ये बना था फिर ये टूट के ये बनाने लग जाएगा। तो ये इक्विलिब्रियम आ गया। तो ये इक्विलिब्रियम में क्यों है? क्योंकि हाइड्रोजन यहां से घूम के यहां पहुंच रहा है, तो ये हाइड्रोजन की अदल बदल से ये दो अलग-अलग टाइप के मॉलिक्यूल एक दूसरे के साथ में आ चुके हैं इक्विलिब्रियम में। इसको बोलते हैं tautomerism. अरे बीड़ू समझ में आया क्या? है? अरे बाबा समझ में तो आ गया, लेकिन थोड़े एग्जाम्पल्स बताओ वरना मैं गाड़ी चढ़ा दूंगा। शेरा गाड़ी निकाल। अरे मामू तेरे को समझाता है ना मैं, देख डाइनॉन फिनॉल, ये मॉलिक्यूल इज डाइनॉन। अब यहां पर आप देखो ये मॉलिक्यूल कंप्लीटली नॉन एरोमेटिक है। मैं आपको इस चैप्टर में एरोमेटिसिटी के बारे में सब बताऊंगा, पर अभी आप इतना समझो कि एक कंपाउंड एरोमेटिक तभी हो सकता है जब उसके ऑल्टरनेट पोजीशंस पर डबल बॉन्ड हो। तो यहां पर एक डबल बॉन्ड होना चाहिए था जो इसके अंदर मिसिंग है, इसलिए ये नॉन एरोमेटिक है। अब क्या होगा, अब आप एक बात ध्यान रखना, you always have to search for alpha hydrogen, always search for alpha hydrogen, यानी फंक्शनल ग्रुप के पास वाले कार्बन पर लगा हाइड्रोजन। जैसे आप देखो ये आपका फंक्शनल ग्रुप, तो फंक्शनल ग्रुप के पास वाला कार्बन ये, तो आप देखो इस कार्बन पर एक नहीं बल्कि दो दो हाइड्रोजन लगे हुए, अनसेचुरेटेड है ना ये, तो चार बॉन्ड होते हैं, तो ये कार्बन का एक बॉन्ड तो ये हो गया, ये एक बॉन्ड ये हो गया, दो बॉन्ड, बाकी के दो बॉन्ड कौन बनाएगा, ये हाइड्रोजन ही तो बनाएगा। तो हमेशा ध्यान रखना, search for alpha hydrogen tautomerism करने के लिए। एंड दूसरी कंडीशन ये है कि ये जो आपका अल्फा हाइड्रोजन होगा ना, Alpha hydrogen should be on saturated carbon, यानी कि ये हाइड्रोजन जो होना चाहिए वो एक सैचुरेटेड कार्बन पर होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि यहां पर डबल बॉन्ड आ जाए, नहीं, अगर यहां पर डबल बॉन्ड आ गया तो फिर कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगी। तो यहां पर दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है भाई। फंक्शनल ग्रुप के पास वाला carbon is your alpha carbon, और अल्फा कार्बन पर दो अल्फा हाइड्रोजन दिख रहे हैं, तो अब क्या होगा, खुजली, ऑक्सीजन को मचेगी खुजली, ऑक्सीजन इस डबल बॉन्ड को कर लेगा विड्रॉ। तो अब आपको यहां पर सिचुएशन दिखने लगेगी, इस ऑक्सीजन के पास आके डबल बॉन्ड और एक एक्स्ट्रा हाइड्रोजन के लिए बॉन्ड। तो अब ये वाला कार्बन इनमें से किसी एक हाइड्रोजन को दे देगा बम पे लात और उसके बॉन्ड को कर लेगा अंदर ऐसे। तो अब ये एक हाइड्रोजन नो डाउट रह जाएगा, लेकिन अब ये हाइड्रोजन का क्या, ये हाइड्रोजन जाकर इस ऑक्सीजन को अप्रोच करेगा और यहां जुड़ जाएगा। तो ये क्या बन गया, अगर आप ये हाइड्रोजन हटा भी दो, नेग्लेक्ट कर दो, क्योंकि आपको जरूरत नहीं है हाइड्रोजन बनाने की, तो ये बन गया phenol, and phenol is always aromatic. तो क्या आपको tautomerism करना आया? क्या आप लोगों को tautomerism करना आया? हाँ सर आ गया। अब यहां वाली कंडीशन में ये है आपका फंक्शनल ग्रुप, इसके पास में ये और ये कार्बन, लेकिन ये दोनों ही कार्बन अनसेचुरेटेड है, दोनों ही कार्बन अनसेचुरेटेड है। मतलब यहां पर ऊपर वाली सिचुएशन तो क्रिएट नहीं होगी, बट फिर भी यहां पर tautomerism होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर शेयरेबल हाइड्रोजन है। तो कैसे चीज काम करेगी देखो, ये डबल बॉन्ड को अपनी ओर विड्रॉ करेगा, ये तो ये कार्बन को एक डबल बॉन्ड के साथ रहने की आदत है, तो इसकी आदत को ये डबल बॉन्ड पूरा करेगा, तो ये डबल बॉन्ड इधर आ जाएगा। इस वजह से ये कार्बन रोने लग जाएगा, ये वाला कार्बन बोलेगा ए, मेरा डबल बॉन्ड चला गया, मेरा डबल बॉन्ड चला गया। तो ये नाइट्रोजन बोलेगा रुक, रोए मत, तेरे को मैं डबल बॉन्ड देता हूं। ये आ गया डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड तो यहां है ही। अब ये हाइड्रोजन के लग गए, लग गए, तो ये जाकर इसके पास जुड़ जाएगा। आई बात समझ में? ये भी फिनॉल टाइप का एक डेरिवेटिव। तो ये डाइन फिनॉल के अंदर आपको इस तरीके से tautomerism होता हुआ नजर आएगा। समझ गए क्या करना है? डबल बॉन्ड खसकाना है। डबल बॉन्ड जिस एटम का खसका रहे हो उसके पास वाले कार्बन को चेक करो कि क्या वो कार्बन सेचुरेटेड है। अगर सेचुरेटेड है तो वो कार्बन का हाइड्रोजन निकालो और वो हाइड्रोजन का बॉन्ड उसके ऊपर और खुद के बीच में शेयरिंग पे लगा दो। देखो और देखते हैं नाइट्रोसो ऑक्सिम। अब गाइस एक बात मैं आपको बताऊं, नाइट्रोसो इज ऑलवेज अनस्टेबल, जब कभी भी किसी केमिकल रिएक्शन में नाइट्रोसो कंपाउंड बनता है यह हमेशा अनस्टेबल होता है। तो अगर आप मान लीजिए कोई केमिकल रिएक्शन कर रहे हो और आपका प्रोडक्ट नाइट्रोसो आया, तो आप नाइट्रोसो क्लिक करके आगे मत बढ़ना JEE में, उसमें tautomerism लगाना। कैसे tautomerism लगेगा देखिए, ये डबल बॉन्ड इस ऑक्सीजन को अपनी ओर खींचना पड़ेगा, तो यहां पर नाइट्रोजन ऑक्सीजन में आ गया डबल बॉन्ड की जगह सिंगल बॉन्ड। तो अब ये नाइट्रोजन का ऑक्सीजन के बीच में जो डबल बॉन्ड था वो टूट के सिंगल में बदल गया। तो अब ये नाइट्रोजन रोएगा, तो ये कार्बन बोलेगा रोए मत, रोए मत, मेरे पास में हाइड्रोजन है, ये ले साले डबल बॉन्ड मर। तो ये हो जाएगा खुश। लेकिन हाइड्रोजन बोलेगा लग गए नहीं लग गए, तो ये ऑक्सीजन के पास जाकर बैठ जाएगा और ये बन गया आपका ऑक्सिम। और ये जो ऑक्साइम होता है, this oxime is highly stable, this oxime is highly stable. लेकिन एक बात ध्यान रखना, स्टार बनाकर एक पॉइंट लिख लो, that if nitroso lacks alpha hydrogen then it becomes stable. यानी अगर मान लीजिए इस कंपाउंड में इधर आर है, इधर आर है, इधर एन डबल बॉन्ड ओ है और यहां पर लेट से मिथाइल ग्रुप आ गया, तो अब आप खुद इस बात को देख पा रहे हो कि ये वाला जो कार्बन है, इस कार्बन के पास में अब हाइड्रोजन नहीं है, इसलिए अब ये मॉलिक्यूल स्टेबल है। तो अब ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपका प्रोडक्ट कैसे बन रहा है, क्या बन रहा है। वैसे ये आपका tautomerism हो गया, तो tautomerism करता है टोटुओ। चलिए अगला देखो, नाइट्रोसो एजिनिसाइड, एजिसिनाइड, इसका शॉर्ट फॉर्म ए सी आई भी आपको देखने को मिलेगा। तो यहां पर क्लियरली विजिबल है कि फंक्शनल ग्रुप के पास वाला कार्बन है, कार्बन पर हाइड्रोजन है, तो ये ऑक्सीजन इस बॉन्ड को इधर विड्रॉ करेगा, ये बॉन्ड इधर जाएगा, तो ये हो जाएगा C H two double bond N O O, ये ओ नेगेटिव, ये एन पॉजिटिव, और ये हाइड्रोजन इस ऑक्सीजन को अप्रोच करेगा और यहां पर एक हाइड्रोजन अटैच हो जाएगा। समझ में आई बात? क्या ये बहुत इजी है? लल्लू हो, झंडू हो, चप्पू हो टाइप का क्वेश्चन, फुल लल्लू हो, चप्पू हो, झंडू हो टाइप का क्वेश्चन दिख रहा है मेरे को ये, बिल्कुल टेंशन फ्री। चलिए अगला देखते हैं, इमाइन, इनामाइन।
ये कार्बन और ये कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, तो इसके जस्ट पीछे वाले कार्बन के पास में हाइड्रोजन है, मतलब ये डबल बॉन्ड इधर विड्रॉ करेगा नाइट्रोजन, तो ये कार्बन इसको डबल बॉन्ड दे देगा और ये हाइड्रोजन इस नाइट्रोजन को अप्रोच करेगा, तो ये हो जाएगा C H two double bond C R, nitrogen से एक आर डैश ऑलरेडी कनेक्टेड है और यहां पर एक हाइड्रोजन जुड़ जाएगा। इमाइन इनामाइन आया माया ओ, इजी। चलिए अगला देखो, कीटोल एंड इनोल। ये कार्बन के पास में है एक अल्फा हाइड्रोजन, तो अगर ये डबल बॉन्ड इधर विड्रॉ करेगा तो ये इधर आ जाएगा और ये हाइड्रोजन इसको अप्रोच करेगा। Bad as ma Leo Das is a freaking badass. Leo, ये देखो, तो ये हो गया आपका इनॉल, यानी एक ऐसा कंपाउंड जिसमें इन यानी डबल बॉन्ड है और ओल यानी कि उसके अंदर अल्कोहल है, यानी ये फंक्शनल ग्रुप आपका अल्कोहलिक फंक्शनल ग्रुप हो गया ना, इसलिए। ठीक है, चलिए अगला देखिए। अब ये क्वेश्चन है, जरा इसमें आप tautomerism लगाकर बताओ। चलो बताओ इसमें tautomerism करके बताओ। सो, यहां पर दो सिचुएशन अराइज हो रही है, एक ये एक ये, लेकिन ध्यान रखिएगा इन दोनों फंक्शनल ग्रुप के पास में एक ही कार्बन है, अल्फा कार्बन, जिसके पास में एक हाइड्रोजन है। तो इन दोनों में से किसी एक के अंदर ही tautomerism करना। तो लेट से मैं इसके अंदर tautomerism कर रहा हूं, तो इसने अपने ऑक्सीजन ने डबल बॉन्ड को खींचा, तो इसने अपनी ओर खींचा, तो अब ये हाइड्रोजन जाकर इस ऑक्सीजन पे अप्रोच करेगा, तो सिचुएशन कैसी बनेगी देखो, सी सिंगल बॉन्ड ओ और ये एच इसके पास चला गया, इस कार्बन से बन गया डबल डबल बॉन्ड, C double bond O C H three C H three. तो ये आपका tautomerism हो गया इसके अंदर, इजंट इट, tautomerism हो गया। लेकिन आप देखो इसके अंदर इस कंपाउंड के पास में एक तो tautomerism हो गया स्टेबिलिटी के लिए, लेकिन ये कंपाउंड और स्टेबल पता है कैसे हो गया? क्योंकि आप देखो इसके अंदर इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी दिख रही है, यानी इसी मॉलिक्यूल के हाइड्रोजन और इसी मॉलिक्यूल के ऑक्सीजन के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो गई। तो ये हो गया इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो ये दूसरा रीजन हो गया इस मॉलिक्यूल के स्टेबलाइज होने का। तो this molecule is comparatively higher stability वाला, इसलिए नेचर में आपको ये कम और ये ज्यादा मिलेगा, इक्विलिब्रियम थोड़ा इसकी तरफ शिफ्ट होता हुआ नजर आएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखो, ये चार क्वेश्चन है, करके बताओ ये चारों, इनमें जरा फटाफट से आप लोग देखो कि क्या हो सकता है, फटाफट चेक करो, देखो जरा इसको चेक करो कि ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। बस ये चार क्वेश्चन करो and we will be done with the chapter, मतलब ये आज का लेक्चर के साथ हमारा काम खत्म। बस ये चार क्वेश्चंस लगाने हैं, फिर हम लोग फ्री। फिर जाओ, आपको जो करना हो करो, चाय पियो, पानी पियो, नाश्ता करो, सो जाओ। फटाफट देखो क्या कर सकते हैं इसके अंदर। देखिए तो इस वाले कंपाउंड में अगर ये डबल बॉन्ड अपनी ओर खींच लेता है, है ना, सो क्या सिचुएशन क्रिएट होगी सोचो। मैंने आपको एक हिंट दे दी, आ, इसमें एक डबल बॉन्ड लगाना पड़ेगा आपको। ये अब ठीक लग रहा है, अब देखो क्या होगा, अब क्या होगा। ओ माय गॉड, मेरे पैर में लग गई वापस से। तो ये कार्बन के पास में अपन इसको सी एच थ्री को ऐसा लिख लें तो ये डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा और ये हाइड्रोजन इस पे आके अटैक कर लेगा। तो ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड, ये हो गया सी एच टू, यहां पर आ गया ये ऑक्सीजन, ऑक्सीजन से जुड़ गया एच, और ये डबल बॉन्ड अपनी जगह पे खत्म बाबू भैया। अगला देखो, देखो अब इसके पास में ये कार्बन है जिसके पास में हाइड्रोजन है, इसके पास में ये कार्बन है जिसके पास में हाइड्रोजन है, और इसके पास में ये कार्बन है जिसके पास में हाइड्रोजन है। मतलब तीन फंक्शनल ग्रुप और तीन अल्फा हाइड्रोजन, तो तीनों जगह tautomerism होगा। समझे बात को? तीन कार्बन जिनके पास फंक्शनल ग्रुप है, उन तीनों के पास में एक एक अल्फा हाइड्रोजन वाला कार्बन है, तो ये इधर करेगा उंगली तो ये इधर जाएगा, ये इधर करेगा उंगली तो ये इधर जाएगा, ये इधर करेगा उंगली तो ये इधर जाएगा, तो ये बन जाएगा ऐसा, इसके और इसके बीच में डबल बॉन्ड, इसके और इसके बीच में डबल बॉन्ड, इसके और इसके बीच में डबल बॉन्ड। तो ये हाइड्रोजन इधर OH, ये हाइड्रोजन इधर OH और ये हाइड्रोजन इधर OH। हो गया tautomerism. अरे वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया। इसमें क्या होगा भाई, इसके पास में भी कार्बन है, इसके पास में भी कार्बन है, क्या करें? अच्छा अब देखो यहां पर क्योंकि डबल बॉन्ड ऑल्टरनेट पोजीशंस पे था, इलेक्ट्रॉन को मूव करने की जगह थी, यहां पर ये पास पास है तो यहां पर दोनों पे नहीं करने लग जाना, किसी एक पे करना। यहां पर दोनों पास पास है ना, एडजेसेंट कार्बन पर, इसलिए तो मैं इस पे करता हूं। इसने डबल बॉन्ड खींचा तो इसके पास में दो हाइड्रोजन थे सैचुरेटेड, सैचुरेटेड कार्बन भी है ना, तो ये डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट हो गया और एक हाइड्रोजन इधर उछल के आ गया, तो ये हो गया O, ये हो गया OH और यहां पर आ गया एक डबल बॉन्ड, और इसमें इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी होगी। लेकिन इसके अंदर कोई tautomerism नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये जो फंक्शनल ग्रुप है इसके पास में ये कार्बन है, लेकिन ये दोनों कार्बन ही अनसेचुरेटेड है। अच्छा ये वाला फंक्शनल ग्रुप देखो, इसके पास में ये कार्बन है और ये कार्बन है, ये भी अनसेचुरेटेड, तो यहां पर आपको क्या देखने को मिलेगा, no tautomerism because of no alpha hydrogen. कोई अल्फा हाइड्रोजन ना होने की वजह से आप लोगों को यहां पर tautomerism होता हुआ नजर नहीं आएगा मेरे बच्चों। ठीक है, बढ़िया, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम, सुपर। चलेगा इस तो इसके साथ ही हम लोग हमारा आज का लेक्चर खत्म करते हैं और इस वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त। अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत, कोई परेशानी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो Vedantu JEE Made Ejee को, और बेटा इस वीडियो को आग की तरह फैला दो, आग की तरह एकदम सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दो, क्योंकि हम इसके अंदर केमिस्ट्री बहुत अच्छे लेवल पर पढ़ने वाले हैं। यानी एक ऐसा स्टूडेंट जो साला कहीं पर भी कोचिंग जाता हो और उसको अगर केमिस्ट्री नहीं पल्ले पड़ती हो तो मैं हूं। अगर आप ऐसी फैमिली से हो जहां पर केमिस्ट्री या आपको कोचिंग जाने के लिए आपके पास में उतने रिसोर्सेज नहीं हो तो भी मैं हूं। हम क्लियर करेंगे जेई, हम जेई में केमिस्ट्री को इजी बना देंगे। तो बस आप मेरे साथ इस चैनल पर जुड़ जाओ, रेस्ट is कोई टेंशन फ्री, वो अपन देख लेगा, रेस्ट will be history, कोई टेंशन नहीं। चलो, so see you in the next lecture, bye bye, tata, take care, keep watching, hasta la vista.